हालो फ्रेंड्स वल्कम बेक टू माई यूटूब चैनल फ्रेंड्स अगर इन्मेटर मोडल एर कंडिशन तो वहाँ पर आड़ शार्सों दस ए रेफ्रिजेंटर तो वहाँ उसको कैसे चार्ज कर सकते हैं या कैसे उसमें फिल अप कर सकते हैं तो मैंने इस वीडियो में इसलब ध्यार रखना चाहिए जिसे कि कोई नुकसान ना हो और आर 410 ए रेफ्रिजेंट है वहाँ पे और आप टॉप अप करना चाहते हैं तब आप कब टॉप अप कर सकते हैं जिसे कि कोई नुकसान ना हो ठीक है तो आपको मैं दोनों कम्प्लीट प्रेक्टिकली बताऊ रखना है हार 410 एक जो आपका स्टेंड़िंग प्रेसर होगा वह आपका होगा 225 से 200 पी एस आई टीक और रनिंग प्रेशर जोगा और 410 ए रेफ्रेजेंट का वहाँ पर रनिंग प्रेसर होगा आपका 120 से 130 पी ऐसा है आपको इस चीज का ध्यार रखना है और हमें साब को एक चीज और में गाइट कर दो कि आप जब गैस चार्ज करेंगे उस समय करेंगे गैसब लुकिऊट में चार्ज करेंगे जिसी कि लग करनें तो वहाँ पर उपर का योर दियां रखना आप जब कैस चार्ज करेंगे तो आपका जो और यूर् cash ऑपका की ते केज यह लोट पास जाद को पर लोट के ल सब्सक्राइब थार में तुर के यह शिक्टमार्ट इससे मैं गेश को ऐसे चार्ज क्रेंगे लगेश को आप अगर इसके बाद जब running में pressure आता है तो उसका running pressure बहुत ज़्यादा चला जाता है उसका head pressure बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है इससे क्या होता है आपका जो compressor वह ट्रिफ होगे बंद हो जाता है और इससे नुकसान भी हो सकता है तो आपको गया gas charge जो करेंगे बहुत slowly slowly करेंगे जिस जादा ना पहुंचे इस चीज का आपको अध्यार रगना है gas आपको हलके हलके charge तो आप कहीं भी site पर जा रहे हैं तो वहाँ पर सबसे पहले आपको check out करना है कि इसमें रेफ्रिजेंट कॉन CAT के तो वहाँ पर क्या है company एक sticker देती है वहाँ पर mention करके देती है कि इसमें ज आपको देख लेए और टरी उल्ट पर ही मिलएगा वाह पर इस्टिक आपकर सकते हैं और उससी or अग्शिक करत सकते हैं और जो company ने mention के कर रखें तरी इसी इस यॉदर रखना है आपको ध्यान रखना है अगर आपका जो लीक है वो नटों से या फिर यूनियन से वहाँ पे आपकी गैस जो है मुस्किल से 20 परसेंट या 15 परसेंट जाये हुई है वहाँ पे 80 या 85 परसेंट वहाँ पे रेफ्रिजेंट मौजूद है आपने गेज लगाया उसके बाद आप आपको लीकी भी मिलेगा कि आपकी नटों पर लिक है फिर यूनियन पर लिक है अभी हाप लिक जो थी वह इन पर थी तो सारी गैस निकल गई थी तो आपके सामने अगर आप 18% गैस वहाँ पर बच्ची है तब आप वहाँ पे टॉप आप कर सकते हैं आपको कहना अगर जो आउड़र इन पर नटोंगो तो आपसे लिक हैं तो आप किया करें वहाँ पर क्या तरीके से टॉपकर सकते हैं गैस को ठीक है इससे कोई नुकसान नहीं होता है क्योंकि वहाँ पर 85% गैस उती तो आप वहां पे आप टॉप आप कर सकते हैं अगर गैस आपकी 50 पर संट या 60 पर संट है तो आप गैस सारी निकाल दें उसके बादी आप दोबारा नहीं तरीके से काम करें जैसे कि मैं अभी करूँगा आप इस्टे बिस्टे वो देख सकते हैं जहां रखने आप टॉप आप कर सकत या फिर जो order की नेट होते हैं बहाँ पे हो या फिर union मों तब आप कर सकते हैं otherwise अगर order unit में तो सारी gas आप निकाल दें उसके बाद दुवारा नहीं तरीके से काम करें सबसे पहले आप को आध closer कर कि जरतें कि कैसे करना चाहिए तो आपको सबसे पहले वैक्यूम करना ठिक है रहा है और बैक्यूम की टक्राइमिंग जो रहेगी 45 मिल्ट रहें ठीक है यह बाद प्रॉपर सब्सक्रीस हो जाता उसके बाद एक से अच्छे से जब वैक्यूम हो जा उसके बाद आपको वैक्यूम अच्छे से कर लेना और होल्ड रखना है दस मिट तक ठीक अगर कहीं से लीक होगा माइनर सावी तो वहां के जो वैक्यूम की सोई होगी वह उपर आजेगी तो आप इस तरह इससे कहा इडेंटिफाई कर सकते इससे बाइटि तो आपको करना है उसके बात जब क्या सिहाँ रखना है कि करके करेंगे तो आप हलके-बात टीक है इसके पर इस को निकल जाए नी झाल ने कि उसका जो स्टेंडिंग प्रेसर आप तो आप इस तरीक़े से इसको गैस долл के मैं टैर arts और घ्रिक्र रॉस करने और एक दम और ज वहां पैस czas कर देर तब लिखिकत बहुत जादा हो जाती है टो आप इसी तरीक़े से gass को चार्ज कर सकते तो अप हलके-हलके, slowly slowly gas charge करें जिससे की गयस एकडम ज़्यादा ना पहुचे और vacuum का खास्तोर से ध्यार रखना है, vacuum बहुत अच्छे से कर लेने की, vacuum करते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है आपका जो vacuum हो जाएगा तो जाहर सी बात है आपका अच्छे से cooling करें तो अब यह आपको क्लेमेटर भी लगा लिना है जिसे कि एमपेर सारे सो हो जाएं आपके सामने ठीक तो आप एमपेर को भी मतलब देख लें और नोट कर लें कि वहाँ पेंपेर कितने हैं और फिर आप इनुट को आउन कर दें ठीक इनुट जब आउन कर देंगे उसके बाद आपका जो रेफ्रिजेंट होगी वह चार्ज होने लगी तो जब थोड़ी बहुत कम रहे जाती है रणिंग में आप चार्ज कर सकते हैं बाकी अगर आपके वेट को अकॉर्डिंग कर दीक तो आपको इस चीज का दियार रखना है तो अभी यहाँ पर क्या है मैंने मतलब एमपेर हो गया है और बाकी आप एमपेर देख रहे हैं एमपेर वी हाँ पर लगवख 2.5 है और अभी स्टार्ट हुआ है जस्ट तो अभी एमपेर वी आइसा इसा वड़ जाएंगे इसके ठीक है तो आप देख रहे हैं जो रनिंग प्रेसर है मैं हलकी सी गयास को रिलीस कर रहा हची है तो आप इस तरी के से गयस को चार्च कर सकते हैं को नुकसान नहीं कोगा को exists अगर यह सारी स्टैफ ऑस्टैफ नजल जो फॉलॵ करेंगा आप यह सारी चीजिए तो आप इस तरी के से कोई दिक्कत नहीं होगी तो अभी आप देख रहे हैं हमें आयसा यसा गयर को आप एमप रिक तरु बहुत नज़र रखें जिसकी एंब यहादा नहीख तो यहां पर जो ईनुग प्लेसर इसका अब महीं फिर से दिखाता हो आपको की रनिंग प्लेसर कितिना यहां पर तो आप देख रही है तो आप को इस तरीके से गास को चार्ज करने और जो 100 पिलस हो जा उसके बाद आप क्या करें गैस को थोड़ा सा होल्ड कर दें आप देखरें 115 PSI हो चुका यहां पर तो आपको के करना है इस चीज का ध्यार रखना है उपागी इसकी जो देखरें आप सक्षन वाली जो लाइन है वह आप में नमी आना स्टार्ट होगी कि या को चार्ज कर सकते हैं तो friends एक complete वीडियो आपको कैसी लगी बीडियो को लाइक कर दो चैनल पर न्यूस लेख शान को सुस्क्राइब कर दो और फ्रेंड एक बिडियो में लोट करें वीडिव लिस्ट में जाकर देख सकते परसनली फ्रेंड उसको शेर जरू करें थैंक यू फॉर वाचिंग